नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल civil academy में। फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि इस सेशन में हम बिल्डिंग मटेरियल के थ्योरी को लगाते हैं, प्लस शाम वाले सेशन में इसी से रिलेटेड जो भी MCQ क्वेश्चन बनता है उसको टारगेट करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको सेशन अच्छा लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर जरूर कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्किल में शेयर कर देंगे। चलिए फ्रेंड्स, अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अपने प्रीवियस वाले लेक्चर में हम, ठीक है, लाइम क्या है, ठीक है, ये कितने प्रकार के होते हैं, ये सब देख चुके थे। आज हम उससे आगे कंटिन्यू करते हैं, ठीक, हाइड्रोलिसिटी किसे बोलते हैं इसको देखते हैं। ठीक, तो सबसे पहले वो जान देंगे यहाँ पे इसका मतलब क्या होता है। इसका मतलब ये होता है कि जो हाइड्रोलिसिटी होता है, ठीक है, ये बस सेटिंग और हार्डनिंग से मतलब रखता है यहाँ पे, ठीक है, यह प्रॉपर्टी है यहाँ पे, ठीक है, यानी हाइड्रोलिक लाइम के पानी से जब रिएक्शन करती है तो उसे क्या कर देगा, सेट और हार्ड बनाने की प्रॉपर्टी क्या कहलाती है, हाइड्रोलिसिटी कहलाती है। याद रखेंगे ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे है कि हाइड्रोलिसिटी मेरी होती है ये किसकी वजह से होती है, क्ले की वजह से, ठीक है। अगर क्ले की मात्रा यानी कि जितना ज़्यादा आप क्ले कंटेंट उसमें रहेगा, ठीक, तो याद रखेंगे स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने से मतलब है यहाँ पे, ठीक। अगर हम बात करें प्योर लाइम में, प्योर लाइम में देखेंगे तीस परसेंट तक क्ले रहता है। यहाँ पे हाइड्रोलिसिटी यानी कि हाइड्रोलिक लाइम की बात करेंगे, ठीक है, इसी की वजह से ये आता है। किसकी वजह से, जो हमारी मिट्टी है, जो हमारा क्ले है, इसी की वजह से हमारा हाइड्रोलिसिटी आता है। अगर आपसे आज डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव में पूछ दे, ठीक है, कि मेरा जो हाइड्रोलिसिटी जो है किसकी वजह से आता है, तो डायरेक्ट बताएंगे क्ले की वजह से। अगर पूछेगा हाइड्रोलिसिटी का क्या काम है, तो काम है मेरा सेटिंग और हार्डनिंग का, ठीक। और आगे देखते हैं यहाँ पे कि क्लासिफिकेशन देखते हैं अपने लाइम का, तो इस यानी कि I S one seven two के अकॉर्डिंग बताया गया जो हमारा क्लासिफिकेशन किया गया वो इम्प्योरिटी के आधार पर बताया गया। याद रखेंगे ये जो क्लासिफिकेशन किया गया I S seven one two, ये किसके आधार पर क्लासिफिकेशन किया गया, किसके बेस पे, वो इम्प्योरिटी के बेस पे। तो सबसे पहला हम बताए थे कल कि हमारा जो इमिनेटली हाइड्रोलिक लाइम होता है ये क्लास ए बोला जाता है, इसे क्लास बी बोला जाएगा किसको, सिर्फ सेमी हाइड्रोलिक लाइम को। फिर इसी तरह क्लास सी बोला जाएगा, ठीक है। आप देखेंगे यहाँ पे ये इसका मतलब क्या होता है, हमें इमीडिएटली हाइड्रोलिक लाइम जो होता है मेरा, ठीक, इम्प्योरिटी जो होती है बीस से तीस परसेंट होती है। ये कल वाले अपने कल वाले लेक्चर में भी देखते इसको समझे थे क्यों इतना होती है इसमें, ठीक। उसके बाद स्ट्रेंथ की बात करेंगे तो स्ट्रेंथ जो लेता है वो अट्ठाईस दिन बाद कितना लेता है, अट्ठाईस के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। और इसका जो कलर होता है वो ग्रे होता है, ठीक। अगर हम बात करेंगे कहाँ पर यूज किया जाता है, ये आपसे पेपर में हमेशा यूज ही पूछता है कि आप बताइए मोटार के केस में, ठीक है, किस प्रकार का लाइम हम लेते हैं, तो मोटार के केस में हम लेंगे कौन सा लाइम, ठीक है, इमीडिएटली हाइड्रोलिक लाइम लेते हैं। अगर मशीनरी वर्क करना है तो कौन सा लाइम लेंगे, तो वहाँ भी याद रखेंगे हम इमीडिएटली हाइड्रोलिक लाइम लेंगे। कंक्रीट वर्क करेंगे तो उसके लिए भी यही लेंगे।
ठीक है। हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर, जैसे पानी में कोई स्ट्रक्चर बनवा रहे हैं तो उसके लिए हम भी ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ठीक है। तो उसके लिए भी कौन सा लाइम लेंगे, यही लाइम लेंगे, इमीडिएटली हाइड्रोलिक लाइम। अब आगे देखते हैं अपना सेमी हाइड्रोलिक क्या होता है, ठीक। सेमी हाइड्रोलिक सीमेंट लाइम क्या होता है इसको देखते हैं। इसीलिए क्लास बी के, क्लास बी का, ठीक, चूना बोला जाएगा। तो क्लास बी के चूने में देखिए इसमें इम्प्योरिटी कम हो गई, पिछली वाले में तीस परसेंट लगभग में थी, तो यहाँ पे इम्प्योरिटी क्यों इतनी कम हो गई, ठीक है। ये ये इम्प्योरिटी कम होने का मतलब क्या होगा, स्ट्रेंथ भी कम पड़ेगा। अभी स्टार्टिंग में हम बताएं तो जो मेरा हाइड्रोलिसिटी होता है वो स्ट्रेंथ को प्रोवाइड करता है, किसकी वजह से, क्ले की वजह से। और जैसे जैसे क्ले की मात्रा घटेगी उसकी स्ट्रेंथ भी क्या होगा, प्रभाव पड़ेगा, उस पर इफेक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पे बात करेंगे स्ट्रेंथ कितनी, इसकी जो इम्प्योरिटी है इसमें कितनी होती है, दस से बीस परसेंट। और देखिए स्ट्रेंथ क्या हो गया, अट्ठाईस दिन वो सत्रह दशमलव पाँच के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर कर दिया। क्यों, क्योंकि क्ले की मात्रा घट गई। जैसे ऊपर यानी कि जो हम ठीक ऊपर लाइन पढ़े थे उसमें क्या था, अट्ठाईस दिन में कितनी स्ट्रेंथ दे रही थी, वो अट्ठाईस के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर दे रही थी। अगर कलर की बात करेंगे कलर मेरा ग्रे होता है। अब देखते हैं यहाँ पे क्लास सी, क्लास सी जो चूना हमारा होता है, ठीक है, वो हमारा प्योर लाइम होता है। कौन सा, प्योर लाइम होता है। फ्रेंड्स इसकी अगर बात करें वहाँ पे सेमी हाइड्रोलिक, तो इसका यूज जो होता है फाउंडेशन में, प्लास्टर ऑफ, ठीक, प्लास्टर अंडर कोट में, ठीक, नॉर्मल इस जगह पर हम क्या करते हैं, इसका यूज करते हैं। अब अगर बात करेंगे प्योर लाइम की, तो प्योर लाइम हमारा जो होता है यहाँ पे, ठीक, इसी को हम क्लास सी का चूना भी बोलते हैं। इन पे इम्प्योरिटी देखिए कितना कम है, तीन से पाँच, यानी कि क्ले की मात्रा बहुत कम है। यानी कि हमारा जो है, ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ पे नाइन्टी फाइव परसेंट लगभग में क्या होती है हमें, ठीक, हाँ हाँ ठीक ठीक, तीन से पाँच परसेंट क्या होती है, इम्प्योरिटी होती है। अगर कलर की बात करेंगे वाइट, अब देखिए वाइट कलर है तो कैसे जगह पे यूज करेंगे, वाइट वॉशिंग में यूज करेंगे, ठीक, क्ले की मात्रा कम होगी, गंदलापन कम है तो आपको क्या क्लीन वाइट दिखाई देगा आपकी दीवार। इसीलिए हम कि अगर पूछ देगा कि वाइट वॉशिंग के लिए कौन सा लाइम यूज करते हैं तो बताएंगे क्लास सी, यानी कि प्योर लाइम, ठीक। अब आगे देखते हैं यहाँ पे जो हमारा मैग्नीशिया लाइम होता है, क्लास डी का, क्लास डी का लाइम बोला जाता है इसको। तो कभी कभी पेपर में ऐसा भी आया है, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन ही आया है एसएससी में, बोला गया था कि क्लास डी, ठीक, क्लास डी जो मेरा है किस प्रकार का चूना है, तो बताया गया था उसमें मैग्नीशिया लाइम, ठीक। क्लास सी याद रखेंगे प्योर लाइम, ठीक। क्लास अब यहाँ पे पूछ देगा क्लास, मान लीजिए क्लास ए पूछ दिया आपसे तो क्लास सी क्या बताएंगे, यहाँ पे क्लास बताएंगे, ठीक, इमीडिएटली हाइड्रोलिक लाइम जिसका यूज कहाँ पे करते हैं, मशीनरी वर्क के लिए। और यहाँ पे क्लास बी पूछेगा तो सेमी हाइड्रोलिक लाइम बताएंगे, यूज कहाँ पे करते हैं, फाउंडेशन प्लास्टर, ठीक, इस केस में। अगर आपसे पूछ देगा क्या, ठीक, अगर फैट लाइम पूछ दे के प्योर लाइम पूछ दे तो क्या बताएंगे, प्योर लाइम हमारा क्लास सी का चूना है, इसका यूज हम प्लास्टिक में करते हैं, वाइट वॉशिंग में। अगर ये मैग्नीशिया लाइम पूछे तो क्लास डी का बताएंगे, ठीक है। इन पे इम्प्योरिटी देखिए पाँच परसेंट से ज़्यादा होती है, ठीक है।
सॉरी इसका जो कलर होता है वो वाइट होता है। अब मैग्नीशिया लाइम जो लिया जाता है कहाँ से, डोलोमाइट को जब कैल्सिनेशन कर देते हैं, पहला लेक्चर में हम बताए थे आपको कि जब हम डोलोमाइट को कैल्सिनेशन करते हैं यानी कि गर्म करते हैं तो हमें मैग्नीशिया लाइम प्राप्त होता है। यानी लेक्चर नंबर फर्स्ट आप देखेंगे उसमें ये सब बताया गया था कि लाइम कहाँ से आता है, कैसे कौन सा रिएक्शन करने पे कौन सा लाइम बनता है, ठीक। अलग अलग प्रकार के लाइम लाइम भी हम देखे थे लेक्चर नंबर वन में, ठीक। इसका यूज कहाँ पे करते हैं देखेंगे, फिनिशिंग कोट देना हो, प्लास्टर, वाइट वॉशिंग, इस जगह पे क्या करते हैं, मैग्नीशिया लाइम का यूज करते हैं, ठीक है। अब आगे यहाँ पे देखेंगे कंकड़ लाइम, जो हम क्लास ई के लाइम भी बोलते हैं, कंकड़ लाइम को हम, ठीक है, कंकड़ लाइम में जो इम्प्योरिटी होती है वो देखिए कि मोर देन, ठीक, तीस परसेंट, ठीक, तीस परसेंट क्या रहेगी इसमें अधिक है। इसका जो कलर रहता है ग्रे रहता है, और जब कलर ग्रे है तो क्या इसको प्लास्टर है वाइट वॉशिंग में यूज करेंगे, नहीं, इसको रफ मशीनरी वर्क के लिए यूज करते हैं, याद रखेंगे आप। ये हमारा पांच प्रकार का क्लासिफिकेशन किया गया था लाइम का, ठीक। अब आगे देखते हैं यहाँ पे इम्प्योरिटी ऑफ लाइम देखेंगे, इसके आधार पर देखेंगे क्या किया गया, बांट दिया गया अपने लाइम को, ठीक। तो सबसे पहले बोला गया यहाँ पे क्या, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम कार्बोनेट, क्या मैग्नीशियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम कार्बोनेट देखेंगे यहाँ पे सबसे पहले यह क्या करता है, स्ट्रेंथ को प्रोवाइड करता है, क्या करता है, स्ट्रेंथ को प्रोवाइड करता है। और यहाँ पे देखेंगे गुड जो हमारा हाइड्रोलिसिटी होती है वो, ठीक है, अप टू पाँच परसेंट तक होती है। पीछे बताएं अभी कि हाइड्रोलिसिटी क्या है, ठीक। यहाँ पे देखिए अगर इसकी मात्रा ज़्यादा हो जाएगी तो इसकी मात्रा जब ज़्यादा होगा तो क्या हो जाएगा, रिड्यूस द रेट ऑफ, ठीक, स्लेकिंग एंड सेटिंग, जो हमारा सेटिंग प्रोसेस है और जो हमारा स्लेकिंग, स्लेकिंग का मतलब पानी से रिएक्शन करवाना, ठीक है, दोनों प्रोसेस क्या हो जाएंगे, रिड्यूस हो जाएंगे। किसकी मात्रा ज़्यादा हो जाएगी तो मैग्नीशियम, ठीक, मैग्नीशियम कार्बोनेट की। डायरेक्ट आपसे ऑब्जेक्टिव पूछ सकता है, ये बताइए अगर लाइम में हमारा जो है मैग्नीशियम कार्बोनेट की मात्रा ज़्यादा हो गई है तो आपको क्या इफेक्ट देखने को मिलेगा, तो वहाँ पे स्ट्रेंथ और जो हमारा स्लेकिंग प्रोसेस है दोनों क्या हो जाएंगे, रिड्यूस हो जाएंगे, ठीक। अगर हम बात करें क्ले की, यानी कि ठीक, क्ले यानी कि मिट्टी की बात करेंगे यहाँ पे, ये रिस्पॉन्सिबल होता है क्या, ठीक, हाइड्रोलिसिटी। देखिए ये जो हमारा ये जो टर्म है ना, ये ये पूरी तरह डिपेंड किस पे है, क्ले पे डिपेंड है, ठीक है। अगर इसकी मात्रा जिसमें ज़्यादा रहेगी उसकी हाइड्रोलिसिटी भी क्या रहेगी, उसकी ज़्यादा रहती है। यहाँ पे हाइड्रोलिसिटी क्या होती है पीछे जस्ट बताए हैं अभी, ठीक। अगर बताएंगे यहाँ पे क्या, प्रोवाइड स्ट्रेंथ करता है, ठीक है, क्या करता है ये, प्रोवाइड स्ट्रेंथ करता है यहाँ पे किसमें, ठीक है। और इसकी हाइड्रोलिक प्रॉपर्टी जो होती है उसको क्या करता है ये बढ़ाता है, ये भी याद रखेंगे के लिए। और इसकी मात्रा अगर ज़्यादा हो जाएगी तो क्या कर देगा, रेट ऑफ जो स्लेकिंग है यानी कि जो पानी का, पानी से रिएक्शन करने की जो दर है वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। किसमें, जब क्ले की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी तब, ठीक। आगे देखते हैं अगर सिलिका की मात्रा अगर ज़्यादा हो गई, ठीक, या कम हो गई तो उस पर कौन सा कौन सा इफेक्ट हमारी लाइन में पड़ेगा। ये देखिए अगर सिलिका है जो मेरा, ठीक है, ये क्या कहता है, आपने देखा होगा हर जगह हम पढ़ाएं पढ़े हैं अभी क्या कि क्ले ही क्ले के बारे में चर्चा ले, कहीं भी देखेंगे सिलिका के बारे में चर्चा नहीं की है, ठीक। तो सिलिका जो होता है हमारी स्ट्रेंथ को क्या करता है, रिड्यूस करता है, किसमें, लाइम के केस में, ठीक है। अगर हम बताएंगे इसकी मात्रा ज़्यादा हो जाएगी तो ये क्या कर देगा, रेट ऑफ जो स्लेकिंग है सेटिंग, देखिए हर जगह यही प्रोसेस लिखेंगे, ठीक, क्योंकि लाइम जो मेरा पूरी तरह से इसी पे डिपेंड रहता है, स्लेकिंग करेगा ठीक है, तो क्या बना लेगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी कि सी ए ओ एच का होल ट्वाइस बना लेगा। और सेटिंग करने का मतलब क्या है, वो सेट करेगा लेकिन स्ट्रेंथ नहीं लेगा, हार्ड हो जाएगा। ठीक, अब देखेंगे यहाँ पे जो मेरा आयरन ऑक्साइड, आयरन ऑक्साइड का मतलब क्या हुआ यहाँ पे, ये क्या करता है, ये हार्डनेस देता है। क्या करता है, ये हार्डनेस देता है हमारे इसमें लाइम में, ठीक, और इंक्रीज स्ट्रेंथ, और क्या करता है, सामर्थ्य को बढ़ाता है। किसकी वजह से, ड्यू टू, ठीक, फॉर्मेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, ठीक है, C three S and C three A, इन दोनों की वजह से क्या करता है, ये स्ट्रेंथ को इंक्रीज करता है। अब आगे आएंगे यहाँ पे अमाउंट ऑफ आयरन जो होता है, ठीक है, अगर अमाउंट ऑफ आयरन जो है मतलब इससे ज़्यादा हो जाएगी, क्या करने का ये अमाउंट ऑफ आयरन, ठीक, आयरन ऑक्साइड लिमिटेड टू दो से पाँच परसेंट होना चाहिए लाइम में, याद रखेंगे यहाँ पे। ठीक, जो हमारा सल्फेट है, सल्फेट क्या करता है, वो भी हमारा रेट ऑफ स्लेकिंग को क्या करेगा, रिड्यूस कर देगा, और हमारा जो रेट ऑफ सेटिंग है उसको भी क्या कर देगा, वो इंक्रीज कर देगा, क्या, सल्फेट। ठीक, तो आगे देखेंगे यहाँ पे एल्कली जानते हैं, एल्कली मेरा क्या है, एल्कली एक प्रकार का क्या है हमारा, ठीक, एक प्रकार का साल्ट ही है, नमक जैसे। ठीक, ये क्या करेगा, आप जानते हैं कि इसकी वजह से हमारे सीमेंट में क्या आता है, ठीक है, ब्रिक में क्या आता है, इफ्लुडेंस बोलते हैं, जिसे हिंदी में उत्फुल्लन बोलते हैं। यहाँ पे देखेंगे एल्कली की वजह से हमारा जो होता है यहाँ पे, ठीक, नो एडवर्स इफेक्ट, एल्कली पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, और ठीक है इंप्रूव करता है किसको, हाइड्रोलिसिटी को आल्सो। ठीक, अब देखेंगे यहाँ पे रिड्यूस स्ट्रेंथ को कर देगा यहाँ पे, क्यों, एल्कली एक प्रकार का साल्ट है, साल्ट होने की वजह से क्या हो जाएगा, इरोजन होने लगेगा, इरोजन होने से इसकी स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, घट जाएगी। ठीक, अब देखेंगे यहाँ पे मेथड ऑफ कैल्सिनेशन जो होता है उसको देखते हैं। कैल्सिनेशन का मतलब क्या होता है, ठीक, उसको कैसे कैसे हम लोग कैल्सिनेशन करते हैं, ठीक, वो देखेंगे, यानी कि एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कैसे बदलते हैं, ठीक, यानी कि गर्म करना, कैल्सिनेशन का मतलब कर सकते हैं गर्म करना। ठीक, तो यहाँ पे अलग अलग प्रोसेस है, ठीक, अलग अलग प्रोसेस है कैल्सिनेशन करने के, इसको हम क्या करेंगे, ठीक, अभी देखते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको सेशन अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर जरूर कर देंगे, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्किल में इसे शेयर कर देंगे। हमको उम्मीद है कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। ठीक, please subscribe, like and share. ठीक, चलिए फ्रेंड्स आज का सेशन इसी पर रोकते हैं। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।